Hello students, welcome to my YouTube channel. जैसे कि हमने अपनी स्टडी शुरू की है मैथ्स के रिगार्डिंग, आज हम एक नया टॉपिक लेके आ रहे हैं डेरिवेटिव्स। तो जो ये डेरिवेटिव्स है इसका मीनिंग एक्चुअल क्या होता है ये हम इसमें स्टडी करेंगे। एक्चुअल हम पूरी डिफरेंशिएशन पढ़ लेते हैं मगर हमें मीनिंग नहीं पता होता derivative क्या है। तो इस वीडियो में हम derivative को पूरे क्लियर कट वे में समझेंगे। तो आइए देखते हैं डेरिवेटिव्स का मीनिंग। जैसे कि आप बोर्ड पे देख रहे हो कि जो derivative है उसका मीनिंग मैंने लिखा हुआ है फर्स्ट लाइन में। क्या लाइन है वो? Derivative tell us how fast something is changing. तो derivative का मीनिंग क्या है? Tell us how fast something is changing. Derivative हमें बताता है कि अगर कुछ चीज़ चेंज हो रही है, अगर कोई भी क्वांटिटी कोई भी चेंज हो रही है तो वो कितनी तेज़ी से चेंज हो रही है, ये हमें derivative बताएगा। तो इसका दूसरा नाम रेट ऑफ चेंज भी है। अगर आपको किसी का रेट ऑफ चेंज मेज़र करना है, रेट ऑफ चेंज क्या करना है आपको अगर मेज़र करना है तो आप किसका कंसेप्ट लोगे? Derivative का। देखो जैसे मेरे हाथ में मार्कर है, मैं इस पर फोर्स लगाऊँगा तो मार्कर अपनी पोजीशन चेंज करेगा। किस रेट से ये पोजीशन चेंज हुई, ये भी कंसेप्ट किस में आता है? Derivative में। तो स्टूडेंट्स जो ये derivative है बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और मैथमेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो देखिए tell us how fast something is changing. अब देखिए रेट ऑफ चेंज मेज़र करने को भी हम क्या बोलते हैं? Derivative. किसी चीज़ का रेट ऑफ चेंज अगर आपको मेज़र करना हो हम उसको भी क्या बोलते हैं? Derivative. ये हम चार मिनट की वीडियो में ही पूरा कंसेप्ट समझ लेंगे, जो इतना मुश्किल हमने बनाया हुआ है डेरिवेटिव्स क्या होता है तो वो हम अच्छे से समझ लेंगे। आप बस सुनते रहिए ध्यान से। देखो ये तीन पॉइंट्स लिखे हैं मैंने। Whenever something is changing, पहले तो derivative का मीनिंग है कि किसी चीज़ की जो चेंज है उसको बताना कि वो कितनी फास्ट है। और अब हमने बताया जब भी कुछ चीज़ चेंज हो रही हो, ठीक है, तो कोई भी जब चेंज होती है वो किसी चीज़ के रिस्पेक्ट ही चेंज होती है, changing with respect to something else, अपने आप तो चेंज नहीं होगी। तो जो चीज़ चेंज हो रही है उसको मैंने वाई मान लिया है और जिसके रिस्पेक्ट चेंज हो रही है उसको मैंने एक्स मान लिया है। तो जो derivative है रेट ऑफ चेंज उसको हम कैसे लिख सकते हैं? Delta y upon delta x. तो जो चीज़ चेंज हो रही है उसको आपने न्यूमरेटर में लिखना है और जिसके रिस्पेक्ट चेंज हो रही है उसको आपने डिनोमिनेटर में लिखना है। आइए देखते हैं अब एक इसकी एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में देखो आपके पास एक कार है, कार के अंदर दो फ्रेंड्स बैठे हुए हैं, ठीक, और से उन्होंने ट्रैवल करना है ट्वेंटी किलोमीटर डिस्टेंस। अब सोचो अगर गाड़ी के अंदर दो फ्रेंड्स बैठे हैं और गाड़ी चल रही है, किसी भी स्पीड से चल रही है, और जो दो फ्रेंड्स हैं क्या उनकी पोजीशन आपस में चेंज होगी, with respect to each other change होगी? वो तो चेंज नहीं होगी। अगर वो दोनों फ्रंट सीट पे बैठे हैं, एक ड्राइवर सीट पे बैठा है और एक दूसरी सीट पे बैठा है, तो वो पोजीशन तो चेंज नहीं हो रही है, चाहे गाड़ी जैसे मर्जी चले। तो दो फ्रेंड्स की पोजीशन चेंज नहीं हो रही है। तो इसलिए मैं बोल रहा था कि जो डेरिवेटिव्स है वो, वो तभी कैलकुलेट होगा जब एक चीज़ फिक्स कर रखोगे और दूसरे की चेंज उसके रिस्पेक्ट आप मेज़र करोगे। तो इस एग्जाम्पल में जो दो फ्रेंड्स हैं उनकी पोजीशन चेंज नहीं हो रही है।
मगर अगर हम ऐसा कर लें, जब हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं, दो फ्रेंड्स तो बैठे हैं, मगर उन जब वो स्टार्ट होती है और हम सपोज़ एक शॉप फिक्स कर लेते हैं, उसकी सराउंडिंग में क्या है, एक शॉप है, जहाँ से गाड़ी स्टार्ट हो रही है उसकी सराउंडिंग में एक है शॉप, तो उस शॉप को फिक्स रख देते हैं और गाड़ी को जो गाड़ी के डिस्टेंस में चेंज आ रही है वो विद रिस्पेक्ट टू हम शॉप लेते हैं। तो क्या होगा, सामने लिखा है but there is a change between them and surrounding things. तो जो फ्रेंड्स हैं और उनके बीच में और सराउंडिंग थिंग्स के बीच में क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो जो ये चेंज को मेज़र करना है कि ये चेंज फास्ट वे में हो रही है कि हम कितनी स्पीड रखेंगे, चेंज कितनी हो रही है, तो वो चीज़ सब कुछ कंसेप्ट किस में आता है, derivative में। तो आपको सिंपल derivative का मीनिंग किसी को बताना है तो आपको बस यही बताना है derivative आपको क्या बताता है, how fast something is changing, और इसको रेट ऑफ चेंज भी बोलते हैं, ठीक। और नेक्स्ट जो भी चेंज हो रही है वो किसी के रिस्पेक्ट।